जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय utpannaekadashivrat की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आज हम आपको मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की utpannaekadashi के व्रत के संबंध में सारी जानकारी देने जा रहे हैं। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि इस वर्ष 2023 में मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष में पड़ने वाली utpannaekadashi किस दिन को आ रही है, utpannaekadashi के व्रत का शुभ मुहूर्त कौन सा है तथा utpannaekadashi के व्रत की पारणा का शुभ मुहूर्त कौन सा है और utpannaekadashi का व्रत किस विधि से रखा जाएगा, सारी जानकारी इस वीडियो में हम आपको देने जा रहे हैं। तो सबसे पहली बात यह है कि जिन भक्तों ने पहली बार एकादशी का व्रत रखना होता है वो utpannaekadashi के व्रत से ही आरंभ करते हैं। वैसे तो एकादशी का व्रत वर्ष भर की किसी भी एकादशी से आरंभ किया जा सकता है, लेकिन फिर भी मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की utpannaekadashi से एकादशी के व्रतों को आरंभ किया जाता है। तो इस वर्ष 2023 में मार्गशीर्ष मास के कृष्ण पक्ष की utpannaekadashi का व्रत 8 दिसंबर 2023 दिन शुक्रवार को रखा जाएगा। जी हाँ, utpannaekadashi का व्रत 8 दिसंबर दिन शुक्रवार को है। एकादशी तिथि का आरंभ 8 दिसंबर दिन शुक्रवार को सुबह पाँच बजकर छः मिनट से हो जाएगा और एकादशी तिथि की समाप्ति 9 दिसंबर दिन शनिवार को सुबह छः बजकर इकतीस मिनट पर हो जाएगी। हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में स्पष्ट बताया गया है कि एकादशी का व्रत उसी दिन रखना चाहिए जिस दिन सूर्य उदय होने के समय एकादशी तिथि हो। तो इसके अनुसार 8 दिसंबर दिन शुक्रवार को ही utpannaekadashi का व्रत रखा जाएगा, लेकिन फिर भी कुछ भक्त 9 दिसंबर दिन शनिवार को utpannaekadashi का व्रत रखेंगे, क्योंकि 9 दिसंबर दिन शनिवार को भी सुबह सूर्य निकलने के समय एकादशी तिथि है। लेकिन 8 दिसंबर दिन शुक्रवार को ही utpannaekadashi का व्रत रखना शुभ माना जाएगा, क्योंकि 8 दिसंबर को सुबह से लेकर रात्रि तक utpannaekadashi है, अर्थात एकादशी तिथि है। तो 8 दिसंबर दिन शुक्रवार को ही utpannaekadashi का व्रत रखा जाएगा। तो अब हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं कि utpannaekadashi के व्रत की पारणा का शुभ मुहूर्त कौन सा है। तो utpannaekadashi के व्रत की पारणा का शुभ मुहूर्त 9 दिसंबर दिन शनिवार को दोपहर एक बजकर सोलह मिनट से लेकर दोपहर तीन बजकर बीस मिनट तक रहेगा। इस समय के बीच में आप एकादशी के व्रत की पारणा कर सकते हैं। तो एकादशी के व्रत की पारणा की दूसरी विधि भी हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं। इसके अनुसार आप द्वादशी तिथि में सूर्य उदय होने के बाद किसी भी समय एकादशी के व्रत की पारणा कर सकते हैं। अर्थात आप 9 दिसंबर दिन शनिवार को जब भी सूर्य निकले उसके बाद आप कभी भी एकादशी के व्रत की पारणा कर सकते हैं। तो दोनों विधियां ठीक हैं, आप किसी भी विधि के अनुसार एकादशी के व्रत की पारणा कर सकते हैं, अर्थात व्रत को खोल सकते हैं। तो अब हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं कि utpannaekadashi का व्रत किस विधि से रखा जाएगा। तो सबसे पहली बात यह है कि एकादशी के दिन आप सुबह जल्दी उठकर स्नान कीजिए। नहाने के जल में थोड़ा सा गंगा जल मिला लीजिए। अगर गंगा जल नहीं है तो आप नहाते समय गंगा जी के नामों का बारंबार उच्चारण कीजिए। इसके बाद आप अपने घर के मंदिर में भगवान जी का पूरी श्रद्धा भावना से पूजन कीजिए। भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी का, भगवान श्री राधा कृष्ण जी का, तुलसी माता का पूजन अवश्य करना चाहिए। धूप, दीप, फल, लौंग, पंचामृत, चंदन आदि से भगवान का पूजन करें। इसके बाद आप utpannaekadashi के व्रत की कथा को पढ़ें या इससे सुनें। इसके पश्चात आप भगवान जी की पूरी श्रद्धा भावना से आरती कीजिए। सायकाल में भी आपने फिर से पूजन करना है और utpannaekadashi के व्रत के दिन सारा दिन आप भगवान जी के नामों का उच्चारण मन ही मन या मुंह से बोलकर जाप करते रहिए। जैसे आपको सुविधा हो वैसे आप भगवान को याद रख सकते हैं। आप मुंह से बोलकर भी भगवान के नाम का जाप कर सकते हैं। आप मन ही मन भगवान जी के नामों का जाप भी कर सकते हैं। दोनों का बराबर फल बताया गया है। तो अब हम आपको यहाँ पर बताने जा रहे हैं कि आप चाहें तो utpannaekadashi के व्रत के दिन आप फलाहार से भी एकादशी का व्रत रख सकते हैं। आप चाहें तो आप दूध भी पी सकते हैं और अगर आप भोजन करना चाहें तो एकादशी के व्रत वाला भोजन केवल एक समय कर सकते हैं। बाकी समय आप दूध पी सकते हैं, चाय पी सकते हैं, फल खा सकते हैं, जूस पी सकते हैं। लेकिन ये बात अवश्य है कि एकादशी के व्रत वाला भोजन करना है तो केवल एक समय कर सकते हैं। तो ekadashivrat की रात्रि में, अर्थात utpannaekadashi के व्रत की रात्रि में मध्य रात्रि 12 बजे तक रात्रि जागरण करना चाहिए। इस रात्रि जागरण में आप भगवान जी की कथा को पढ़ सकते हैं या सुन सकते हैं या भगवान के नामों का उच्चारण कर सकते हैं या संकीर्तन कर सकते हैं। रात्रि जागरण की बड़ी ज़्यादा महिमा हमारे हिंदू धर्म में बताई गई है। हमारे हिंदू धर्म ग्रंथों में स्पष्ट बताया गया है कि ekadashivrat की रात्रि में मध्य रात्रि 12 बजे तक जो भगवान की प्रसन्नता के लिए जागरण करते हैं, भगवान की उन पर अत्यधिक कृपा हो जाती है। लेकिन अगर आपका शरीर स्वस्थ नहीं है या आप किसी और कारण से मध्य रात्रि 12 बजे तक जागरण नहीं कर सकते, तो आप जिस समय भी सोने लगे उस समय भगवान जी के नामों को याद करते हुए आप सो जाएं।
तो भी आपको भगवान की पूरी कृपा मिलेगी। और utpannaekadashi के व्रत के अगले दिन आपने द्वादशी तिथि में एकादशी के व्रत की पारणा करनी है, उसके बारे में हमने आपको पहले ही बता दिया है। तो utpannaekadashivrat 2023 के संबंध में सारी जानकारी आपको दे दी गई है। कोई भी प्रश्न आपके मन में हो तो आप कमेंट करके प्रश्न पूछ सकते हैं, आपके प्रश्न का उत्तर अवश्य दिया जाएगा। तो Mandir Shri Bansi Wale Mahatma YouTube channel की ओर से आज की इस विशेष वीडियो को देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की, भगवान श्री लक्ष्मी नारायण जी की, तुलसी माता की, utpannaekadashivrat की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्री लक्ष्मी नारायण जी भगवान की, जय utpannaekadashivrat की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।